हेलो गाईज, कैसा आप लोग उम्मीद करता हूँ, आप लोग बढ़ी हाओंगे तो दोस्तो आज मैं आप सभी के लिए एक नय वीडियो लेकर आया हूँ दोस्तो इस वीडियो में बात करेंगे एक एंप्लिफायर के बारे में जो कि दोस्तो बेस का किंग ये एंप्लिफायर मानी जाती है बेस का ये दोस्तो राजा एंप्लिफायर है जो कि दोस्तो जाइफर जेड एंप्लिफायर है बहुत ही अच्छी दोस्तो एंप्लिफायर है खास कर दोसे यह हमारी amplifier base के लिए बनाई गई है क्योंकि दोस्तो इस amplifier से base बहुत ही अच्छा बजता है base vibration punch हर एक चीज में यह amplifier बहुत ही आगे है next level का यह amplifier है भाई बहुत ही अच्छा दोस्तो amplifier है तो दोस्तो आज मैं आप सभी को इस amplifier की details बताऊंगा और दोस्तो प्राइस भी बताऊंगा कि market में इसका क्या प्राइस पढ़ने वाला है तो दोस्तो वीडियो बहुत ही knowledgeable होने वाली है और दोस्तो आपको यह भी बताऊंगा कि दोस्तो हम इस amplifier पे कितने वाट का base चला सकते है जो कि दोस्तो बहुत अच्छा response सुनने को मिलेगा दोस्तो इसमें response आपको वैसे भी बहुत अच्छा सुनने को मिलेगा क्योंकि यह दोस्तो खास कर base के लिए ही amplifier बनाई गई है टोप के लिए यह दोस्तो amplifier नहीं बनाई गई है और दोस्तो आपको इस amplifier को open करके भी दिखाऊंगा बताऊंगा दोस्तो कि इस amplifier के अंदर कैसे manufacturing की गई है और दोस्तो कौन-कौन से हमारी इस amplifier के अंदर parts लगाएंगे है कैसा quality इसमें use किया गया है कौन-कौन सा सामान use किया गया है तो दोस्तो वीडियो को बहुत ही knowledgeable होने वाले ही वीडियो को पूरा जरूर देखें तो दोस्तो बात कर लेते हैं पहले इस amplifier के front look की तो दोस्तो हमें एक flight case देखने को मिल जाता है जो कि दोस्तो यह हमारा amplifier flight case के अंदर ही आता है बहुत ही दोस्तो सुरचित यह amplifier होने वाला है तो दोस्तो आपको दो channel देखने को मिल जाते हैं channel 1 और channel 2 क्योंकि दोस्तो यह हमारा दो channel का amplifier है और दोस्तो आपको level output indicator bulps भी देखने को मिल जाते हैं और दोस्तो बहुत ही यूनिक एक दोस्तो लोगो दिया गया है जो कि दोस्तो इसमें होर्स बना हुआ जाइफर जेड का लोगो दिया गया है और दोस्तो आपको यहाँ पर जाइफर लेपस जेड एट मेंशन किया गया है दोस्तो ब्रांडिंग दी गई है जो कि दोस्तो बह open करके देखते हैं कौन-कौन सी चीजें देखने को मिलती हैं तो दोस्तों इसके अंदर दोस्तों आपको एक एक heavy transformers देखने को मिल जाता है जोकि 200 hundred percent copper में दिया गहा है और दोस्तों आपको दो सब्सक्राइब livres अलग अलग देखने को मिल जाते हैं कि ईसमें 20 लगे हुए हैं 1 चैनल के अंदर बहुत ही हैवी कॉलिटी के कैंपेस्टर यूज किये गए हैं जो कि डोसका टोट इसेंपलिफ़ार के अंदर 400 7ug हुए हैं जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छे लगे हैं और दोस्तों आपको यहां पर दो cooling fan देखने को मिल जाते हैं जो कि दोस्तों हावारी amplifier को ठंडा रखते हैं चलिए अब दोस्तों बात कर लेते इस amplifier की details के बारे में specifications के बारे में क्या तोźतो आपको 50G ध defense के लिए बेस इसमें बहुत ही खुल के बजएगा बहुत ही तंडा सुनने को मिलेगा ऐन दोस्तों इस amplifier के frequency range की बाकिला रिस्पोंस की बाकिला तो दोस्तों आपको 20 Л॑ से लेकर 1000 Hz देखने को मिल जाती है frequency range जो कि दोस्तो बहुती best है इसमें base vibration बहुती तगड़ा सुनने को मिलेगा ठीक है और दोस्तो यह हमारी amplifier class D में आती है बहुती अच्छी amplifier है और दोस्तो इस amplifier में आपको AC current देना है 240 ठीक है दोस्तो आपको response अच्छा सुनने को मिलेगा एंड दोस्तो इस amplifier के net weight की बात की जाए वजन की बात की जाए तो दोस्तो 38 केजी देखने को मिल जाएगा इस amplifier का वजन चली अब दोस्तो बात कर लेते इस amplifier के power output की कि दोस्तो हमारा amplifier कितने ओम में कितना output तो दोस्तो यह हमारा amplifier 4,000 watt निकाल के देता है पर channel एक channel पे 4000 और दूसरे। चैनल पे bile 4000 वजन काल के देता है ओड पूलर में Mormon चॉबीस सो पचास वाड़ीज निकाल की आउरपट देता है दोनों चैनल में आर में और में सबढ़ान में जो कि दोस्तो बहुत है बेस्ट है इसमें दोस्तो टूओं भी दिया गा है लेकिन हम इसमें केवल बेस ही चलाएंगे तो दोस्तो टूओं की हम बात नहीं करेंगे ठीक दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं कि फोरॉम में कितने बेस्ट चला सकते हैं तो दोस्तो आप इसमें फोरॉम में एक ड आवास देगा, बेस पाइबरेशन जहां पर भी यह एंप्लिफायर लगाएंगे, बेस लगाएंगे, एकदम दोस्तों जमीन हिला देगा, बहुत अच्छा एंप्लिफायर है, अब दोस्तों बात कर लेते हैं, एटोम की, तो दोस्तों जो हमारा एक स्पीकर आता, सिंगल लगाई चाहें 21 सिंचिस लगाई लेकिन वाड़ेस आपको 24-25 वाड़ेस रखना है इस पीकर का अगर दोस्तों आप डोस्तों आपको बताए इस एंपलिफायर की डिटेल्स के बारे में अब इम्प्रिफायर बेस चलाने के लिए number one quality पे आता है number one पे ये हमारा amplifier आता है base को चलाने के लिए चली अब दोस्तों बात जाएंगा नहीं जाइगा लेकिन PayPal के लिए ठीक हैं बाकि indर को आ Certain से tap मिली हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके जाए एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि दोस्तों जभी मैं वीडियो सब्लोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिन और वन्द मात्रम